अगली खबर की तरफ बढ़ते हुए बताते चले कि जयपुर से बड़ी खबर है ये भी है, जहां पर bjp प्रदेश अध्यक्ष cp joshi अपने आवास पर है। यानी cp joshi से मिलने के लिए कई नवनिर्वाचित विधायक पहुंच रहे हैं। निर्दलीय एमएलए ravindra bhati जोशी से मिलने के लिए पहुंचे हैं। शिव से टिकट नहीं मिलने पर बागी लड़े थे ravindra bhati और अब सीधे cp joshi के घर पर मुलाकात करने के लिए ravindra bhati पहुंचे हैं। पहले bjp से टिकट मांग रहे थे शिव से, लेकिन bjp ने टिकट नहीं दिया और बागी तेवर इख्तियार करते हुए चुनावी मैदान में कूद गए थे और वहां बागी यानी कि होकर इन्होंने चुनाव लड़ा था और अब मिलने के लिए पहुंचे हैं cp joshi से। कई ऐसे नवनिर्वाचित विधायक हैं जो इस बार मैदान में थे और जिनसे मिलने के लिए पहुंचे हैं।
मतलब आप क्या संगठन सर्वोपरि कहना चाह रहे हो? आपकी संगठन जो कहेगा तय।
भारतीय जनता पार्टी सर्वोपरि, कमल का फूल सर्वोपरि।
vasundhara raje सीएम रही है दो बार, आपको क्या लगता है?
सब जितने भी लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं और भारतीय जनता पार्टी के मेंबर्स हैं और कार्यकर्ता हैं, सब सर्वोपरि हैं।
लेकिन ये जो लॉबिंग हो रही है उसको लेकर क्या कहेंगे सर?
मैं इसमें तो I have no comments to that.
अच्छा, आप cp joshi मुलाकात करने आए?
हाँ, मेरा कुछ निजी काम था उससे मिलने आया।
अच्छा,
जी बिल्कुल, देखिए cp joshi के घर पे आज गहमा गहमी है, क्योंकि कल जिस प्रकार से vasundhara raje के आवास पर गहमा गहमी देखने को मिली थी, लेकिन देर रात cp joshi के जयपुर पहुंचने के बाद आज सुबह से विधायकों के मिलने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। सांगानेर विधायक भजनलाल यहां पर पहुंचे हुए हैं, सिविल लाइन विधायक गोपाल शर्मा ने मुलाकात की है, शिव से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी यहां पर पहुंचे, गोपीचंद मीणा जो कल पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje के आवास पर पहुंचे थे और मुख्यमंत्री के रूप में vasundhara raje के नाम को आगे करते हुए सुनाई पड़ रहे थे, आज उनके सुर जो है वो बदले हैं और आज उनका कहना है कि संगठन ही जो है वो सर्वोपरि है। यानी अब कल का जो घटनाक्रम हुआ है उसके बाद संगठन जो है वो सक्रिय हुआ है और संगठन की ओर से संभवतः तमाम नेताओं को कल जो मुखरता से बोल रहे थे उनको एक स्पष्ट लाइन जो है वो देने की कोशिश जो है वो की गई है और उसके बाद लगता है कि विधायकों के सुर जो है वो बदलते नजर आ रहे हैं।
जी सौरभ,
ये cp joshi का आवास है और यहीं पर जो तमाम
एक चीज और समझाइएगा आप कि 70 लोगों को कॉल किया गया था vasundhara raje की तरफ से, केवल 24 लोग पहुंचे थे डिनर टेबल पे और आज cp joshi से नवनिर्वाचित विधायक पहुंचने वाले हैं।
जी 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 जी
दोनों में कोई तालमेल है या क्या डिफरेंस है, क्या बताने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, परसों रिजल्ट आया है और कल cp joshi जो है वो दिल्ली गए थे और तमाम बड़े नेताओं से मुलाकात की थी।
हाँ।
इस दौरान जो नवनिर्वाचित विधायक हैं उनसे मुलाकात का उन्हें समय जो है वो नहीं मिल पाया था। आज देर रात cp joshi जो है वो जयपुर पहुंच गए और उसके बाद अब जो तमाम नवनिर्वाचित विधायक हैं वो यहाँ पर मिलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje के वहां पर कह सकते हैं कि करीब 24 विधायक जो है वो पहुंचे थे और उन्होंने भी, चूंकि ज्यादातर विधायकों ने ये कहा कि ये शिष्टाचार मुलाकात है, चूंकि vasundhara raje जो है वो तमाम विधानसभा क्षेत्रों में गई थी और प्रचार जो है वो किया था, इसलिए आज से वो vasundhara raje का आभार जताने के लिए वहां पर पहुंचे। हालांकि कुछ विधायकों ने स्पष्ट रूप से ये भी कहा कि जनभावना है कि पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया जाए। यानी bjp में चूंकि 4-5 लीडर्स जो है वो मुख्यमंत्री फेस के रूप में लाइन में, कतार में है, इस लिहाज से एक तरह से इसे लॉबिंग कह सकते हैं, एक तरह से इसे संदेश देने की कोशिश जो है वो केंद्रीय नेतृत्व को की जा सकती है कि देखिए ज्यादातर विधायक यही चाहते हैं कि vasundhara raje जो है वो मुख्यमंत्री बने, तो उस लिहाज से ये अब महत्वपूर्ण घटनाक्रम जो है वो देखने को मिल रहा है।
ठीक है, तो क्या सौरभ उसी का इम्पैक्ट है जो आप कह रहे हैं, जो सौरभ आप कह रहे हैं कि केंद्रीय नेतृत्व को एक संकेत देने की कोशिश, एक मैसेज देने की कोशिश या लॉबिंग की एक तरफ संकेत दिया जा रहा है, क्या उसी का इम्पैक्ट है कि आज cp joshi मुलाकात कर रहे हैं नवनिर्वाचित विधायकों से, और बागियों से मिलने का क्या मतलब है?
और प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह जो है वो यहाँ पर पहुंचे। भाई साहब नमस्कार।
अरुण सिंह जी, हलचल बढ़ गई है सीएम को लेकर।
भाई साहब, कल जो घटनाक्रम हुआ उसे किस प्रकार से देखते हैं?
उस पर अच्छा, कल आपकी मुलाकात है, अमित शाह से मुलाकात हुई सर,
कल क्या ये लॉबिंग करने की केंद्रीय नेतृत्व को कह सकते हैं कि प्रेशर पॉलिटिक्स माना जाए इसे?
क्या प्रेशर की पॉलिटिक्स है सर? बस एक शब्द में बता दीजिए।
सर इसे किस प्रकार से देखना चाहिए?
जो केंद्रीय नेतृत्व जो फैसला ले लेगा, पार्लियामेंट्री बोर्ड फैसला ले लेगा, वही सबको मान्य होता है। विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम चुनाव जीते हैं। जो केंद्रीय नेतृत्व फैसला ले लेगा, पार्लियामेंट्री बोर्ड, वही सभी को मान्य होता है।
सर विधायक दल की बैठक कब है? सर विधायक दल की बैठक कब है?
छोड़ दो, छोड़ दो।
देखिए, ये एक बड़ी बात कही है प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह ने, एक बड़ी बात कही है कि संगठन ही जो है वो सर्वोपरि है। तो एक बड़ा मैसेज देने की कोशिश अरुण सिंह ने यहां पर कर दी है और यहां पर पहुंचे cp joshi से मुलाकात करने कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन जो संगठन कहेगा वही होगा, यानी किसी प्रकार की लॉबिंग, किसी प्रकार की प्रेशर पॉलिटिक्स नहीं चलेगी। और जो भी नेता चुना जाएगा, चाहे बात वो vasundhara raje हो, गजेंद्र सिंह शेखावत हो, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ हो, ओम बिरला हो या कोई भी नेता होगा, जिसे भी चुना जाएगा वो एक आम सहमति से जो है वो चुना जाएगा। अभी वो यहाँ पर पहुंचे हैं और मुलाकात जो है वो अब कुछ ही देर में शुरू हो जाएगी cp joshi के साथ।
बिल्कुल सौरभ, क्योंकि कल भी हमने देखा प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह और प्रदेश अध्यक्ष cp joshi की मुलाकात उनके आवास पर हुई, फिर दोनों साथ में दिल्ली निकले, फिर वहां पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात हुई, फिर आज वापस फिर से cp joshi के घर पर प्रदेश प्रभारी पहुंचे। ऑब्जर्वर्स की नियुक्ति क्या हो गई है, कोई नाम डिसाइड हुआ है? क्योंकि जितने मजबूत ऑब्जर्वर्स होंगे उतना ही मजबूत डिसीजन होगा।
क्या?
नहीं हुई है, वो इसलिए नहीं हुई है क्योंकि पार्टी में पहले आम सहमति बनाने की कोशिश जो है वो हो रही है, क्योंकि अगर ऑब्जर्वर आते हैं और विधायक दलों की बैठक में तमाम विधायकों से राय लेते हैं, क्योंकि उसके बाद ये एक फॉर्मेलिटी है, पहले नाम जो है वो तय होगा, फिर एक फॉर्मेलिटी के तहत ऑब्जर्वर यहाँ आएंगे, विधायकों से चर्चा करेंगे और फिर सेंटर में जाके विधायकों को, विधायक के जो राय है उनको केंद्रीय नेतृत्व को।
हाँ। हम्म हम्म ठीक है। और एक बहुत अहम सवाल सौरभ, एक बहुत अहम सवाल है। आप कह रहे हैं कि कुछ बागी से मिला जा रहा है, तो क्या मतलब जो पहले जो आप प्रेशर पॉलिटिक्स का जो एक शब्द अभी निकल कर आया, तो प्रेशर पॉलिटिक्स के चक्कर में ही, के एवज में ही क्या बागी जो इख्तियार किए हुए थे, क्या उनसे इसीलिए मिला जा रहा है कि अगर प्रेशर पॉलिटिक्स का कोई रुख इख्तियार हुआ तो बागियों को मिलाया जा सके ताकि सरकार बनाई जा सके? मान सकते हैं ये?
जी बिल्कुल, देखिए काउंटिंग से पहले ही bjp के प्रदेश अध्यक्ष cp joshi ने ये संकेत दे दिए थे कि जो विचारधारा के लोग हैं उनसे जो है वो संपर्क किया जाएगा।
हम्म हम्म
चाहे बात शिव, चूंकि रविंद्र सिंह भाटी जो है वो bjp ज्वाइन कर ली थी और उसके बाद जो है वो निर्दलीय लड़े थे, चंद्रभान नाकिया हैं, सांचौर से जीवाराम पटेल हैं, ऐसे 7 से 8 विधायक ऐसे हैं जो bjp की विचारधारा से ही जो है वो आते हैं और अब चूंकि बहुमत में जो है वो bjp आ चुकी है तो ये निर्दलियों के पास भी bjp के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि bjp जो है वो सत्ता में आ रही है।
हम्म हम्म
तो bjp अपना कुनबा जो है वो बढ़ा रही है और ऐसे में अगर जिस प्रकार का गतिरोध पार्टी में चल रहा है, अगर प्रेशर पॉलिटिक्स करने की कोशिश की जाए तो किस प्रकार से इस प्रेशर पॉलिटिक्स को हल्का किया जाए, संभवतः ये कोशिश जो है वो यहाँ पर हो सकती है और उसी के तहत ये मुलाकातें जो है वो हो रही हो।
हम्म
लेकिन अरुण सिंह का बयान बहुत महत्वपूर्ण है।
सौरभ, एक बात और समझाना चाहिए। बिल्कुल, बहुत। और एक बात और समझाइए जनता को, क्या आम सहमति नहीं बन पा रही है? क्या उसमें भी धड़े हैं, उसमें भी गुटबाजी है?
देखिए सहमति बनाने की कोशिश हो रही है, क्योंकि देखिए bjp राजस्थान में मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में कई नेता हैं, 5 से 7 नेता हैं ऐसे हैं जिन्हें मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, क्योंकि उनका एक रोल रहा है, उनकी एक भूमिका जो है वो रही है इस पूरे इलेक्शन में।
हाँ। हम्म हम्म
तो bjp के पास एक लंबी फेहरिस्त है और उसमें एक व्यक्ति को जो है वो चुनना है। तो संभवतः हर व्यक्ति चाहता है, हर व्यक्ति के अंदर ये महत्वाकांक्षा होती है कि वो राजस्थान का मुख्यमंत्री जैसा पद क्यों नहीं ले, और इसी के तहत ये तमाम चीजें होती हुई नजर आ रही है।
हम्म हम्म
लेकिन bjp के लिए कहा जाता है कि जिस प्रकार से अगर ऊपर से एक निर्देश आ जाता है उसके बाद किसी में भी ये ताकत नहीं है कि वो उस फैसले का खिलाफ जो है वो जाए।
हाँ।
लेकिन उससे पहले तमाम कोशिशें होती हैं, उसी कोशिशों के तहत कल vasundhara raje के आवास पर इतने लोगों का मुलाकात समझी जा सकती है। आज cp joshi जब जयपुर में है तो यहाँ पर तमाम विधायकों का आने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है।
बिल्कुल।
दिल्ली में अलग मंत्रणाएं चल रही हैं, लेकिन ये मंत्रणाओं का जरिए मैसेज यही है कि आज जो भी फैसला होना है वो हो जाएगा।
हाँ।